Hello everyone, this is Ashutosh Kumar and I welcome you on my YouTube tutorial channel Ashutosh sir आज किस online एरिक्षिक क्रास में हम लोग एक topic पढ़ेंगे, बहुत important topic है जो जिसको हम लोग syntax के नाम से जानते हैं तो आज हम लोग यह जानेगे कि syntax क्या होता है, किस तरह से इसमें हमें changes करने होते हैं, कैसे इसके related questions आते हैं और क्या इसके related exam में पूछा जाता है, तो उन सब के बारे में जानने वाले हैं तो pen paper लेके बैट जाएं, सभी लोग study mode में आ जाएं और जो भी चीज़ें आपको confusion लगेंगे, उसे आप अपने पास note करते जाएं वीडियो को pause करके आप उसे दुबारा भी देख लिया करें, जो चीज मैंने बताई है अगर clear ना हुई हो आपको तो और कुछ ऐसे rules में बताऊंगा साथ ही साथ extra जो इसमें यहां पर इस PDF में नहीं दिया हुआ है तो आप बहुत ध्यान से वीडियो को देखें, ताकि आपको बहुत से ऐसी चीजें भी clear हो जाएं कि जो इसमें नहीं मौजूद है, जो सामने आप इस PDF में देख रहे हैं जो इसमें नहीं मौजूद है वो भी आपको जानने को मिल जाए जनरली सेंटेक्स का टॉपिक जो है सभी बुकों में दिया ही होता है लेकिन बहुत से चीजें clear नहीं हो पाती है उस study mode को देखते हुए जो printed होता है format उसको देखते हुए तो चलिए शुरू करते हैं कि syntax के बारे में जानने के लिए कि क्या होता है syntax और कैसे इसे हमें solve करना होता है क्या मतलब है इस syntax का तो सबसे पहले syntax की बात करें syntax का मतलब है किसी भी sentence के अंदर छोटी मोटी grammatical mistakes को दूर करने का process syntax में हम लोग शीखते हैं यह syntax में आप जब भी कोई sentence लिखते हैं उस sentence में कोई भी noun जो दिया है noun के साथ यह verb आना चाहिए या नहीं आना चाहिए singular में होना चाहिए यह plural में होना चाहिए उसके साथ helping verb कौन सी लगनी चाहिए, कौन सी नहीं होनी चाहिए या जो भी preposition use है, conjunction use है तो overall पूरे sentence में जो भी ऐसे चोटे मोटे errors होते हैं, गलतियां होती हैं उनको दूर करने का process हम लोग syntax में सीखते हैं तो ये बहुत important हिस्सा है board examination में, UP board examination में, CBC board examination में, ISSC board examination में सभी में grammatical parts ही ये बहुत पूछा जाता है इसके अलावा आप competitive exam के त्यारी कर रहे हैं तो IBPS है banking sector का सबसे जादा इसमें पूछा जाता है SSC में, English यहां जहां पूछी जाती है, language का जहां English language का part रहता है उसमें भी syntax के हिस्से काफी पूछे जाते हैं कि किस तरह से आपको sentence correct करना है इसके बारे में तो sentence में आपको एक sentence दिया रहता है और बोला जाता है correct the following यानि sentence को आप सही करिए कि इसमें क्या गलती है लेकिन आप sentence के अंदर जो भी गलती होगी वो तभी आप find out कर पाएंगे जब आपको उसके related rules पता होंगे उसमें जो भी error है वो particular sentence में आपको पता होगा कि ये चीज नहीं होनी चाहिए तभी आप उसे find out कर पाऊगे तो बहुत छोटी छोटी चीज़े होती है syntax में उसको part out करके divide करके समझाया गया है किस तरह से आप किस चीज को find out करोगे ये process आप syntax में सीखने वाले हैं तो आज हम लोग जो topic पढ़ रहे हैं वो syntax में हम noun का topic पढ़ रहे हैं यानि noun में जो basic error होते हैं noun के related जो basic error होते हैं उनको दूर करने का तरीका हम लोग सीखेंगे तो बहुत ध्यान से इसको समझिएगा कोशिश करिएगा कि जो चीजें हैं आपके सामने आ रही हैं उन्हें आप practice के थूरू बहुत जल्दी से clear कर लेंगे तो आपके लिए English को लिखना और उसे समझना और उसके error को दूर करना आसान हो जाएगा तो सबसे पहले हम लोग subject और वर्ब के relation को समझते हैं subject and verb के relation को subject समझने के लिए तो generally हम लोग जब sentence लिखते हैं कुछ ऐसा sentence होता है जैसे एक example के तोर पे शुरू करते हैं इसे starting में लिखा अब y runs on the road हिंदी में अर्थ इसका हुआ कि एक लड़का सड़क पर दोड़ता है हिंदी में इसका अर्थ हुआ अब इसमें noun और वर्ब का क्या संबन्द है इस चीज को समझिए noun और वर्ब का ये संबन्द है कि जब हम लोग कोई sentence लिखते हैं तो sentence जैसे शुरू होता है तो जो भी उसका subject दिया रहता है उसके साथ में क्या verb यूज होनी है और उसकी कौन सी form यूज होनी है ये है subject और वर्ब का relation जब भी हम लोग present के indefinite में sentence लिखेंगे present के indefinite में मतलब जैसे हमें ये सुनने में लगेगा कि कोई आदत बता रहे हैं वह खाना खाता है वह दोड़ता है वह खेलता है वह घर जाता है तो सुनने में ऐसा लगेगा कि जैसे कोई आदत सी बता रहे हैं हम उसे लेकिन ये regular काम वो करता है regular basis पे करता है तो ऐसा कुछ लगना चाहिए तो उस जगें पे हम लोग उसको present का indefinite कहते हैं अंग्रेजी में इसको जब हम लोग लिखते हैं तो subject जो भी हमारा होता है subject मतलब शुरुबात में आने वाला sentence word जो भी starting में दिया रहता है वो एक वचन है या बहु वचन है इसको देखते हुए हम उसके बाद में helping verb और verb का use करते हैं basically हम लोग verb का use करते हैं जब helping verb आती है तो वो एक simple sentence कहलाता है indefinite नहीं कहलाता है यहाँ पे present के indefinite के हम लोग बात कर रहे हैं तो sentence में जब भी कोई subject दिया होगा जैसे suppose कर यह लिखा boy इसके तुरंत बात जो verb दी होगी उसकी कौन सी form use करनी है यह चीज़ यहाँ पे आपको देखना होगा तो सबसे पहले step जो होता है वो यही होता है कि present का indefinite जो sentence लिखा जाता है उसमें formation कुछ इस तरह होगा subject होगा प्लस verb की first form होगी और फिर प्लस other word जो भी extra sentence के अंदर मौजूद होगे वो दिया रहेगा अब आपको इसमें दो चीज़े समझनी होंगी पहला यह कि जो भी subject दिया है वो एक वचन है या बहु वचन मतलब वो अकेला है बहु वचन मतलब धेर सारे है या किसी group को जो है वो प्रदर्शित करता है उससे पढ़ने में ऐसा लग रहा है कि वहाँ धेर सारे लोगों की एस का यूज करते हैं वर्ब की फर्स फर्म के साथ एस या एस का यूज करते हैं और अगर subject बहु वचन है या धेर सारे हैं जैसे मान लीजे हम लिख रहे है यह दे लिखा है यह प्लूरल है धेर सारे लोगों की बात बताता है यह वे तो यहाँ पर जो helping वर्ब आएगी व आपको कब S या इस वाला वर्ब लगाना है और कब S वाला नहीं लगाना है यह चीज समझनी है अब sentence आपको सामने कोई दे दिया गया लिखा गया कि अब वाए रन यहां पर देखें लिखा हुआ है द्यान से देखेंगे तो यह लिखा है रन्स मान लीज यह सा कोई sentence दे दिया गया वहां लिखा गया रन केवल तो sentence में आपको कह दिया कि error found out करिये तो error क्या होगा वो भी समझ लीजे जैसे sentence लिखा अब वाय और इसकी जगहां कर लिखा होता run on the road तो यह sentence गलत था तो यहां पर अब वाय जो है अकेला है इसलिए run के साथ में s लगेगा तभी यह sentence सही होगा तो यह sentence कहा जाएगा अब वाय runs on the road तो इस तरह से यह sentence सही हो जाएगा तो इसमें आपको यही चीज find out करनी है कि जो subject है क्या उसी के according उसके साथ जो main verb use है वैसे ही है जैसा हम लोग देखते हैं तो यह चीज़ आपको देखनी है तो जब भी subject singular होगा verb की first form के साथ s या es जब subject plural होगा या धेर सारे लोगों को प्रदरशित करना होगा तो वहाँ पर verb की first form ही गेवल लगा देंगे उसमें s या es का रोल नहीं लगाएंगे या उसके साथ s या es नहीं जोड़ेंगे तो यह चीज़ ध्यान रखनी है जनरली जो भी हमारे पास subject दी रहते हैं वो जब plural में होते हैं तो हम लोग जो verb लिख रहे होते हैं उसमें s या es लगाके उसे singular नहीं बनाते हैं तो इस तरह की चीज़ें में ध्यान रखनी है सारे example में ध्यान से देखेंगे तो पता चलेगा यहां कह रहे हैं he goes to school तो देखें he जो है अकेला किसी व्यक्ति के लिए कहा जा रहा और फिर कहें कि goes तो go first form होती है इसमें s या es में es जोड दिया जाएगा तो इसलिए sentence बन जाएगा he goes to school इस तरह से sentence यह सही होगा तो correction आपको यही find out करना है कि अगर कहीं लिखा हो he go to school तो यह गलत हो जाएगा जब लिखा जाएगा he goes to school तो यह सही हो जाएगा यहाँ पर जो सामने example देख रहे हैं यह सिर्फ example है इस तरह के sentence को आप अपनी book में भी देखें उसे solve करें तब ही आप clear कर पाएंगे कि कैसे कैसे sentence आपको मिलते हैं जैसे यहाँ he goes लिखा है हो सबता ही की जगे पर कोई न लिख के आता है sentence जिसे आपको correct करना होता है तो उसमें यही find out आपको करना होगा कि correct क्या करना है हमको किस point of view से इसे देखना है वो चीज़ समझनी होगी अब जैसे subject अगर बहु अचन में हो यानि धेर सारे लोगों को प्रदर्शित कर रहा हो तो वहाँ पे वर्ब जो grammatical error को ही find out करना होता है SSC और IBPS के examination में यह चीज़ पूछी जाती है कि इसमें आपको कोई भी spelling error नहीं find out करना है केवल और केवल यहां पर grammatical error को ही दिखाना होता है कि क्या grammatical error है इसमें word examination में भी same pattern रहता है अब next sentence में भी देखिए यहां पर boy एक था लेकिन उसको s किया गया तो इस तरह से sentence में हमें इसे error को दूर करना है तो जब भी कहीं sentence में मिल जाए boy यानि ऐसे लिखा और फिल लिखा और फिल लिखा to school तो यह गलत है क्योंकि ना तो यह boy जो है plural है और ना ही यह plural के हिसाब से लगा हुआ है तो दोनों ही चीज़ यहां पर हैं अगर sentence में यह चीज़ plural होगी तभी यह first form में लिखा जाएगा अगर यह singular होगी तो इसमें s या es जोड़ दिया जाएगा तो इन चीज़ों को आप यहां पर घ्रान रखेंगे तो generally यह चीज़ होती है कि जो noun हमें दिया रहता है वो singular होता है तो उसमें s या es जो है नहीं लगा ह होता है यानि अगर मान लीजे कहीं boy लिखा है तो boy में s या es नहीं लगा है तो मतलब यह singular है और सेम चीज़ अगर वर्ब में है suppose उसमें s या es नहीं लगा है तो वह plural है s या es लगाने के बाद उसे singular बनाया जाता है तो यह वर्ब और subject में थोड़ा सा change होता है एक बात फि इसी simply लिखा है उसमें s या es नहीं लगा है तो यह एक वचन को शो करता है और उसमें अगर s लगा हुआ है last में तो इसका मतलब यह बहु वचन को शो करता हाला कि सब जगह ऐसा नहीं होता है जनली आप ऐसा देखेंगे और वर्ब जो है वह जब एक वचन में होगी तो उ सारी चीज़ें यहां देखकर यह पढ़ सकते हैं कि जैसे देखें बॉइक को चेंज करके बॉइस में करा तो यह सिंगुलर था इसे बना देंगे फिर इसी तरह से मैन लिखा है तो कुसमें कुछ वैसे वर्ट्स होते हैं जिसमें इंटर्नल चेंजिस करके हमें उसे प्लि सिंगुलर बनाना है यह सारे के सारे जितने भी यहां सिंगुलर दिये हुए पहले से देखें तो आप इधर वाला सिंगुलर देख रहे होंगे लग रहा होगा तो यह रिवर्स में आप समझ लीजिए कि ऐसे यहां पर जो दिखेंगा वह ओल्डेडी प्लिए लगाना है म सिंग लिखा उसमें सिंगलर बनाने के लिए आस लगा दिया तो इस तरह से हमें चेंजिस करने हैं तो संटेक्स में आपको इस तरह के जब पिर कहीं पर 8 है तो इसके बाद आपको is, am, are में से ही कोई चीज जो है यूज करनी है हलाकि यहां पर am नहीं यूज करना है am जो है वो i के साथ ही के वर यूज होना है he और she और it के साथ is और singular की अगर बात करेंगे singular लगाने की तो यहां पर होगा he के साथ जब भी यूज करेंगे तो present में is होगा और past में was यूज करेंगे she के साथ भी ऐसे यूज होगा और it के साथ भी ऐसे तो मतलब यह दोनो वर्ड्स जो हैं वो singular के साथ ही उज होते हैं अब plural की बात करें तो plural U के साथ हमेशा जो है present में R लगता है A, R, E और past में लगता है वर यह helping वर यहाँ पर ध्यान रखनी है present में आप लगाएंगे तो R लगेगा U के साथ और plural उसमें past में लगाएंगे तो वर लगेगा यहाँ पर इची ध्यान लखना है फिर I के साथ अगर present sentence है तो वहाँ पर M लगेगा और अगर वो past sentence है तो वहाँ पर was लगेगा अब यह चीज यहाँ ध्यान लखने की I के साथ was ही लगाना है वर नहीं लगाना है जब वर लगता है तो उसकी condition अलग होती यहाँ के साथ was का यूज भी होता है लेकिन कब यह भी आगे आप समझेंगे से कैसे कहाँ पर होता यूज तो अभी आप फिलहाल basic चीजों को समझेए इसके लावा he के साथ has का यूज होता है कभी भी have का यूज नहीं होता है he के साथ में ठीक उसी तरह से she के साथ भी has का ही यूज किया जाता है और it के साथ भी has का यूज किया जाता है तो यह चीज यहाँ पर ध्यान लखनी है same thing कि अगर कहीं पर you लिखा है तो उसके साथ आप have लगाएंगे we लिखा है उसके साथ भी have लगाएंगे अब एक अपवाद भी याद है यह कि i के साथ has नहीं बलकि have लगाना है h-a-v-e have तो इस तरह की चीज़ें जब भी आपको इसके opposite दिखेंगी तो आप उसको error समझेंगे और जो rules के according चलेगा उसे आप correct करेंगे तो sentence जब भी error find out करने की बात करेगा तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखना है i के साथ am use i के साथ have का use और i के साथ में past में use करेंगे तो was का use इस तरह की चीज़ें ध्यान में रखनी है तो जब example आप इसके solve करेंगे तो यह और भी अच्छे से clear कर पाएंगे कि कैसे क्या sentence में error दिखाना है या कैसे उसको दूर करना error को जैसे sentence लिखा है विमल plays hawking यह sentence देख लिजे ध्यान से कि विमल जो है अकेले ही है अब plays लिखा हुआ है तो plays यह जो show कर रहा है यह show कर रहा है कि विमल एक अकेले ही है कि सीता के साथ में सिंग लिखा हुआ हो सिंक नहीं सिंग तो यह गलत हो जाएगा उस जगये पर तो ऐसी ही चीज़ें आपको ध्यान रखनी है कि की कौन सी यह है करने हैं तो आई होब कि चीज़ें आपको क्लियर हो रही है इसमें कुछ संटेंस आपके सामने हाँ पर है इन संटेंस को आप सॉल्व करें जो भी कन्फीजों मुझे कमेंट बॉक्स के तुरू पूँचें कि आपको क्या चीज़ें कहां पर दिख्कत आई हैं मैं उसको शॉ कर सकते हैं इसमें आपको ऐसे ही एक्सराइज मिलने वाली एक्जाम में भी कि करेक्ट करके लिखा रहेगा आपको संटेंस में देखकर यह पता लगाना है कि कहां पर कमी है कहां पर गलती है उसे दूर करके आपको सही लिखना है जैसे एक्जांपल के तौर पे पहले में इस तरह से, next sentence में मैं थोड़ा बता दे रहा हूँ इसे ही, कि boys लिखा देखे plural में, इसके बाल लिखा है runs, तो दोनों में से आप एक चीज़ सही कर सकते हैं, दोनों में से एक चीज़, मतलब ध्यान से देखेंगे, तो sentence में लिखा है boys runs on the road, तो या तो आप boys का जो है, एस हटा दीजिए, तो boy runs on the road इस तरह सही होगा, लेकिन इसके पहले आपको अलगाना पड़ जाएगा, तो आप boy runs on the road इस तरह से, और या फिर आप directly केवल जो run लिखा, इसमें से एस हटा दीजिए, तो ये पूरा सही हो जाएगा, तो ये चीज़ें आपको find out करनी होंगी, तो error को find out करिए, और जो भी आपको confusion लगेगा, उसे comment box के थूरू question मुझसे पूचिए, मैं उसको shot out करूँगा, तो अब next topic के तरफ चलते हैं, इसी में ही, उसे भी मैं आपको clarify कर देना हूँ, किस तरह से आपको अगला part का solve करना होगा, syntax जो है, बहुत बड़ा part है, syntax में छोटे-छोटे हिस्सों में चीज़ों को बताई गई है, छोटे-छोटे हिस्सों में rules को जो है, एक pack बना के आपको सामने दिया गया है, ताकि आप चीज़ों को आसानी से clear कर सकें, तो इसलिए हर एक step में, हर एक जगहे पर आपको एक exercise मिलने वाली है, उसे आप solve करेंगे, तो आपको अच्छी knowledge हो जाएगी, syntax के error find out करने की, तो अब जो हम next topic इसी का पढ़ रहे हैं, यह topic वही है, noun का ही, लेकिन इसका जो next level पढ़ रहे हैं, उसे भी बहुत ध्यान से देखीगा, क्योंकि जो पहले आपने अभी सुना है, पढ़ा है, उसमें से कुछ आपको confusion वाली चीज़े दिखने वाली हैं, उसके विपरीद, तो अभी मैंने एक चीज़ बताई थी थोड़े पहले, कि I के साथ कहीं पर वर भी यूज़ होता है, लेकिन कभ यूज़ होता है, तो वो भी चलिए देख लेते हैं, I के साथ इस भी यूज़ होता है, अब यह कुछ बच्चों confusion होगा, कि I के साथ इस कभी यूज़ होता है, आई के साथ वर कभी यूज़ होता है, तो यह दोनों ही condition, मैं इसी section में बता रहा हूँ, आप इससे ध्यान से देखेंगे, तो पता चल लाएगा, अब देखें, जैसे यहाँ पे लिखा हुए एक sentence, कि she need not go, तो यह sentence जो लिखा, इस चीज़ को ध्यान समझिए, आपको दो वर्ब याद रखनी है, एक वर्ब याद रखनी है, डेर, डेर का मतलब जिसका होता है, साहस करना, दुस्साहस जैसे हम लोग कहते हैं, नहीं कि दुस्साहस मतकुरो ऐसा करने का, इन्हें plural के साथ भी लगा सकते हैं, बट आपको ध्यान ये रखना है, कि need के बाद में s नहीं लगाना है आपको, और ठीक वैसे dare के बाद भी s नहीं लगाना है, यानि अगर need not लिखा है, तो ऐसी लिखा रहने देंगे, और dare not लिखा है, तो वैसे ही रहेगा, इसमें s नहीं लगना चाहिए, अब अगर आपको sentence कोई ऐसा दे दे, जहां पे लिखा हो के dare, तो वो गलत है, यानि es करके लिखा हो, d, a, r, es, तो वो गलत होगा, तो यह चीज़ यहाँ पे समझनी है, sentence आपको जब भी मिलेगा, तो यह चीज़ यहाँ पे इस तरह लिखी है, अब यहाँ पे आप दे लिख सकते हो, दे, नीड, नॉट, गो, तो यह भी सही है, इसी तरह से आप यहाँ पे भी लिख सकते हो, वी, dare not attack on him, या केवल him लिख सकते हैं यहाँ पे, या कहीं पर s मिल जाए changes मिल जाए तो आप उस error को find out कर पाएंगे आसानी से इस चीज़ को बहुत अच्छे समझ लें क्योंकि ये एक चोटा सरूल है जो कहीं कहीं पर sentence के बीच में अचानक से आ जाता है तो confuse करता है तो इस चीज़ को जरूर क्लियर करने कि कब ऐसा हमें करना है नेक्स्ट इसी तरह से sentence देखें कि अब जो मैं बात बता रहा था कि कि आई के साथ हम लोग वर का यूज कब करते हैं तो देखें आई के साथ हम वर कभ यूज करते हैं या प्लूरल वर्ड को हम कभ लगाते हैं helping वर्प को यह तब लगाते हैं जब हमें कोई भी ऐसी बात बतानी हो जो एक assumption हो जो हम मान रहे हैं जैसे मैं अपने बारे में की जगक मेरा किर्द पर पलब कर राखतर को जब इस तरीक सबुए बात गूं गा थे एक मेरी इच्छा में अपनी विश्य को में प्रचाट कर रहा हूं तो उस जगयेंपे आई के साथ में जो है वर लगेगा क्योंकि यह सचाई ही है यह मेरी इच्छा है मन में भावना है तो इसलिए वहाँ पर हम जो इस चीज को रूल को आपोजिट कर देते हैं जैसे एक्जामपल के तौर पर भी समझ लीजे कि लिखा आई विश मेरी इच्छा है आई वर दप्रेसिडेंट आफ इंडिया तो इस कंडिशन में आपको है नहीं तो वहाँ पर इस रूल को आपोजिट कर दिया जाता है नेक्स इंटेंस में भी देखी कुछ ऐसा है आई विश मेरी आशा है इट वर पॉसिबल कि ऐसा होता तो देखिए इट के साथ में मैंने बताया भी पास्ट में वाज लगाते हैं प्रेजेंट में इस लगा को ही कल बाता रहा हो को कवे कंडिशन मता रहा तब ऐसी सय नेक्स है कि ही ऑडर मी ऐसं यह यह देख रहे हैं यह आ पर देखन तो यहीं चीजा आपको शमजोनी है कि कभ यहां पर वरका यूज हमें करना है तो बहुत ही ध्यान से समझ यह पॉइंट क्योंकि यह सबसे ज़्यादा कन्फ्यूज करता है सिंटेक्स का पार्ट जो होता है छोटी छोटी चीज़े होती है वहाँ पर सेंटेंस में आपको कभी यह नहीं कहा जाएगा कि आप ऊसमेंός वाला इर्र तो इसके लिए आपको चोटे-चोटे रूल्स पता होने चाहिए दूसरा प्रैक्टिस होनी चाहिए सेंटेंस की तभी आप इसे पांड आप कर पाएंगे तो नेक्स इंटेंस में ऐसी कहरा है कि किस तरह से हमें यूज करना है वर का यानि कोई भी वर जरूरी नहीं है कोई भी चीज़ें आपको और भी मिलेंगी लेकिन यह इच्छा की बात कर रहे हैं यहां पर बेसिकली आपने जो चीज़ें देखी हैं इसी तरह की इच्छाओं को प्रकट करने के लिए आई के साथ जो है वर का यूज किया जाएगा इस चीज़ को आप समझ लें ध्यान से ठीक है नेक्स अब इसी पार्ट में समझते हैं कि अगर कहीं पर कोई भी सब्जेक्ट इस तरह का दिया हो कि जो एक सिंगुलर सब्जेक्ट है तो उनके साथ में सेव लिव ब्लेस यह तीनों जो हो किसी जो है राजा की जानबचाई या राजा की रक्षा की लाँग लिव इंडो सोवियत फ्रेंटशिप की इंडो और सोवियत की जो फ्रेंटशिप है दोस्ती है मितरता वो जो है लंबे समय तक रहे इस तरह से फिर उसके बाद लॉर्ड ब्लेस यू एश्वर आपको लेंगे इनको हमेशा सिंगुलर सब्जेट के साथ यूज करना है तो कहीं पर यह सब्जेक्ट अगर प्लूरल मिल जाए या फिर इसको कहीं पर एस लगा के प्लूरल बनाया जाए तो वह गलत होगा तो इस चीज को आप यहां पर ध्यान रखेंगे अब इसके रिलेटेड भ बाकि यहां पर जाएंगे उसे तुरु आप अच्छे से प्रेक्टीस कर पाएंगे जिस फीडियाफ को आप इसके पीछे देखरें वीडियो में पीडियो में पीदियाफ को भी डाउन्लोड करने के लिए आप सब्साइट पर विजट कर सकते तों के थैंक्यू क्लास कि आज आपको सारी चीज़े क्लियर होई होंगी नेक्स्ट एलर्णिंग सेशन में इसके नेक्स एपिसोड के साथ फिर मिलेंगे तब तक कि लिए इस्टे हैपी इस्टे सेफ एंड की वाचिंग आशुतुर्सा चैनल